दोस्तों स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। आज हम बात करेंगे BSF RO and RM का फॉर्म कैसे अप्लाई करें। इसका फुल नोटिफिकेशन आ चुका है, तो मैं आपको लाइव फॉर्म भरकर दिखाने वाला हूं ताकि आपको फॉर्म फिल करने में कोई गलती ना हो। तो वीडियो को कंटिन्यू वॉच करते रहिए। आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है। इस वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वेबसाइट पर आ जाने के बाद आपको स्क्रॉल कर कर नीचे आ जाना है। नीचे आ जाने के बाद यहाँ पर आएगा करंट रिक्वायरमेंट ओपनिंग। आप नीचे की तरफ देखेंगे अप्लाई हर का ऑप्शन आ रहा है। अप्लाई करने से पहले इसके नोटिफिकेशन के बारे में जान लेते हैं। तो आपको व्यू डिटेल पर क्लिक करके इसके नोटिफिकेशन को ओपन कर लेना है। व्यू डिटेल पर क्लिक करने के बाद आपके सामने नोटिफिकेशन डाउनलोड होकर खुल जाएगा। यहाँ पर आप इसका पे लेवल देख सकते हैं। दोनों वैकेंसी के लिए पे लेवल इसका सेम है, पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक। उसके बाद आप नीचे की तरफ वैकेंसी देख सकते हैं, हेड कांस्टेबल आर और हेड कांस्टेबल आर एम की वैकेंसी देख सकते हैं। टोटल पोस्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं तीस पोस्ट है टोटल। उसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। स्क्रॉल करके नीचे आ जाने के बाद यहाँ पर आप एलिजिबिलिटी देख सकते हैं। आपको आर ओ वैकेंसी के लिए ट्वेल्थ पास होना चाहिए साठ परसेंट मार्क्स के साथ, और फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ सब्जेक्ट होने चाहिए। ऐसी आपको आर एम में भी ट्वेल्थ पास होना चाहिए साठ परसेंट मार्क्स के साथ, और फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ सब्जेक्ट होने चाहिए। उसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। यहाँ पर आप एज लिमिट देख सकते हैं, अट्ठारह से पच्चीस you are candidate के लिए, अट्ठारह से अट्ठाईस ओ बी सी कैंडिडेट के लिए, और एस सी और एस टी कैंडिडेट के लिए अट्ठारह से तीस ईयर्स तक है। उसके बाद अगर आपको एज में छूट चाहिए तो आप नीचे की तरफ देख भी सकते हैं, एस टी कैंडिडेट के लिए फाइव ईयर्स है और ओ बी सी कैंडिडेट के लिए थ्री ईयर्स है। और नीचे की तरफ आप एक्स सर्विस मैन, ऐसी आप बहुत कैटेगरी हैं, यहाँ पर आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे की तरफ आ जाना है। नीचे की तरफ आ रहा है फिजिकली स्टैंडर्ड, तो यहाँ पर आप मेल कैंडिडेट के लिए हाइट देख सकते हैं एक सौ अड़सठ है, और यहाँ पर फीमेल कैंडिडेट के लिए हाइट है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर्स। और यहाँ पर आप चेस्ट देख सकते हैं, और फीमेल कैंडिडेट के लिए कोई चेस्ट की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। तो आपको वापस से वेबसाइट पर आ जाना है। वापस से वेबसाइट पर आ जाने के बाद आपको अप्लाई हर पर क्लिक कर देना है। अप्लाई हर पर क्लिक करने के बाद आपके सामने पर्सनल इन्फॉर्मेशन का पेज ओपन होएगा। यहाँ पर आपको अपना नाम एंटर कर देना है। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। फिर आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर कर देनी है। ये सब एंटर करने के बाद आपको जनरेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। जनरेट ओटीपी पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर और ईमेल आईडी पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। सिंपली आपको नीचे की तरफ एंटर ओटीपी में उस ओटीपी को एंटर कर देना है। ओटीपी को एंटर करने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। नीचे आ जाने के बाद यहाँ पर बोल रहा है आइडेंटिटी डिटेल्स, तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लेना है। फिर उसके बाद आपको आधार नंबर में अपना आधार नंबर एंटर कर देना है। फिर नीचे की तरफ आ रहा है आइडेंटिटी टाइप, तो यहाँ पर भी आपको अपने आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लेना है।
फिर उसके बाद आपको आइडेंटिटी सर्टिफिकेट नंबर में अपना आधार नंबर को एंटर कर देना है। फिर आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। यहाँ पर आ रहा है एडिशनल डिटेल, यहाँ पर आपको अपनी जन्मतिथि सिलेक्ट कर लेनी है। फिर उसके बाद यहाँ पर आ रहा है एज, एज अपने आप आ जाएगी। नेशनलिटी में इंडियन आ रहा है, ये ऐसे ही रहने देना है। फिर आपको अपने फादर नेम एंटर करना है। फिर आपको अपना मदर नेम एंटर करना है। फिर आपके शरीर पर कोई पहचान के लिए कोई निशान है या चिन्ह है तो वो आपको यहाँ पर आइडेंटिटी के लिए एंटर कर देना है। फिर यहाँ पर आपको अपना जेंडर सिलेक्ट कर लेना है। फिर अगर आपकी वैवाहिक स्थिति, आप मैरिड हैं अनमैरिड हैं, आपको वो सिलेक्ट कर लेना है। फिर आपको नीचे की तरफ आ जाना है स्क्रॉल करके। फिर यहाँ पर आ रहा है डोमिसाइल डिटेल, यहाँ पर बोल रहा है कि आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, मतलब आपके पास निवास प्रमाण पत्र है, आपको यस कर देना अगर आपके पास है, नहीं तो नो पर ही रहने देना है। फिर आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। यहाँ पर बोल रहा है कैटेगरी, तो यहाँ पर आपको अपना धर्म सिलेक्ट कर लेना है। फिर आपको अपनी श्रेणी सिलेक्ट कर लेनी है, आपकी कौन सी कैटेगरी है, S C, S T, O B C, E W S, आपको वो सिलेक्ट कर लेना है। फिर आपको भर्ती का तरीका सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आ रहा है मोड ऑफ रिक्वायरमेंट, आपको सिलेक्ट कर लेनी है, मतलब डायरेक्ट है, यहाँ पर आपको डायरेक्ट ही सिलेक्ट करनी है, डायरेक्ट एंट्री। अगर आप एक्स सर्विस मैन से तो आपको वो सिलेक्ट लेना है, अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो आपको वो सिलेक्ट कर लेना, नहीं तो आपको डायरेक्ट एंट्री पर ही क्लिक करना है। फिर आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। फिर यहाँ पर आ रहा है सब कैटेगरी, तो यहाँ पर बोल रहा है कि आप विकलांग हैं, हैं तो आपको यस या नो सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको इन दोनों पर नो ही रहने देना है। फिर आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आप एड्रेस डिटेल्स वाले पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको अपना परमानेंट एड्रेस एंटर करना है। फिर उसके बाद नीचे की तरफ यहाँ पर आपको अपना पिन कोड एंटर करना है। फिर आपको अपना स्टेट सिलेक्ट करना है, आपका क्या राज्य है। फिर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है। फिर यहाँ पर आपको अपना नीचे की तरफ विलेज में अपना विलेज का नाम एंटर कर देना है। फिर यहाँ पर आपको अपना पुलिस स्टेशन का नाम एंटर कर देना है। फिर यहाँ पर आ रहा है पोस्ट ऑफिस, यहाँ पर आपको अपने डाकघर का नाम एंटर कर देना है। फिर नीचे की तरफ आ रहा है तहसील, यहाँ पर आपको अपनी तहसील का नाम एंटर कर देना है। फिर नीचे की तरफ आ रहा है कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस, अगर आपके दोनों एड्रेस सेम है तो यहाँ पर आपको सेम पर टिक कर देना है। फिर आपको टिक करने के बाद नीचे की तरफ सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आप अदर डिटेल्स के फॉर्म पर आ जाएंगे। यहाँ पर अगर आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है तो आपको यस कर देना है, नहीं है तो आपको नो पर ही रहने देना है। उसके बाद नीचे की तरफ अगर आपके पास कोई खेल का प्रमाण पत्र है तो आपको यस कर देना है, नहीं तो आपको नो ही रहने देना है। फिर आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। यहाँ पर आपकी हाइट मांग रहा है, यहाँ पर आपको अपनी हाइट एंटर कर देनी है, आपकी कितनी हाइट है। फिर यहाँ पर चेस्ट मांग रहा है, यहाँ पर आपकी अपनी चेस्ट के सेंटीमीटर एंटर कर देना है, आपकी चेस्ट कितनी सेंटीमीटर की है। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको अपना वजन एंटर कर देना है। फिर आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। यहाँ पर बोल रहा है कि आपके खिलाफ कोई पुलिस स्टेशन में कोई केस दर्ज है, अगर है तो आपको यस कर देना, नहीं तो यहाँ पर आपको नो ही रहने देना है। उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आप क्वालिफिकेशन डिटेल वाले पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको अपनी टेंथ की डिटेल एंटर करनी है। फिर आपको ऐड वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ऐड वाले बटन पर क्लिक करेंगे, नीचे की तरफ आपकी टेंथ की डिटेल ऐड हो जाएंगी। ऐसे ही आपको अपनी ट्वेल्थ की डिटेल भरकर ऐड वाले बटन पर क्लिक करना है तो आपकी ट्वेल्थ की डिटेल भी ऐड हो जाएंगी। आपने जहाँ तक अपनी ग्रेजुएशन भी कंप्लीट कर रखा है तो आपको अपनी डिटेल को ऐड कर लेना है। तो सिंपली हम इस सारी डिटेल को भरकर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं।
तो सिंपली हमने अपनी हाई स्कूल और इंटर की डिटेल को ऐड कर लिया है। अब हम नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ रहा है वर्क एक्सपीरियंस। अगर आपको कोई एक्सपीरियंस है तो आपको यस कर देना है, नहीं तो आपको नीचे की तरफ सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ेंगे, जैसे आपको अपना photo, signature, high school inter की मार्कशीट। उसके बाद नीचे की तरफ आपको अपना जाति प्रमाण पत्र अपलोड करना पड़ेगा। तो अपलोड कैसे करने हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं, फ़ोटो को तीस के बी से सौ के बी के बीच में अपलोड करना है और यहाँ पर सिग्नेचर को बीस के बी से पचास के बी के बीच में, और यहाँ पर आ रहा है सर्टिफिकेट को तीस के बी से सौ के बी के बीच में, और फॉर्मेट होना चाहिए J P G, J P E G और पी एन जी और पी डी एफ। तो सिंपली आपको अपने डॉक्यूमेंट को रिसाइज कर लेना है। अगर आपको फ़ोटो और सिग्नेचर डॉक्यूमेंट रिसाइज करने नहीं आते हैं तो उस वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको अपने डॉक्यूमेंट कैसे अपलोड करने हैं, तो यहाँ पर आपको अपलोड पर क्लिक करना है। अपलोड पर क्लिक करने के बाद आपको ड्रॉ फाइल्स पर क्लिक कर देना है। ड्रॉ फाइल्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं परमिशन दे देता हूँ। फिर आपको अपना फ़ोटो सिलेक्ट कर लेना है। फ़ोटो सिलेक्ट करने के बाद आपको डन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपका फ़ोटो अपलोड हो जाएगा। ऐसे ही आपको सिग्नेचर को अपलोड करना है, फिर आपको मार्कशीट को अपलोड करना है। अपने सभी डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के बाद यहाँ पर आपको डिक्लेरेशन दे देनी है। फिर आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने पोस्ट वाला पेज ओपन होएगा। यहाँ पर आप सिलेक्ट पर क्लिक करके आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं आप वो सिलेक्ट कर लेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने तीन ऑप्शन आएंगे। यहाँ पर आ रहा है बोथ। अगर आप दोनों पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप ऊपर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। अगर आप आर एम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप दूसरे वाले को सिलेक्ट कर लेंगे। अगर आप आर ओ के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप तीसरे वाले को सिलेक्ट कर लेंगे। तो हम दोनों पोस्टों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो हम दोनों को सिलेक्ट करके सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपका आएगा मिनिमम क्वालिफिकेशन। इसका क्या मतलब है, अगर आप पोस्ट के लिए ट्वेल्थ से अप्लाई कर रहे हैं तो आपको ऊपर वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट करके यस कर देना है और नीचे वाले पर नो कर देना है। अगर आप पोस्ट के लिए आईटीआई से अप्लाई कर रहे हैं तो आपको नीचे वाले ऑप्शन पर सिलेक्ट करके यस सिलेक्ट कर लेना है और ऊपर वाले पर नो पर क्लिक कर देना है। तो हम वैकेंसी के लिए ट्वेल्थ से अप्लाई कर रहे हैं तो हमने ट्वेल्थ वाले ऑप्शन को यस कर दिया है। अब नीचे की तरफ आ रहा है कि आपके ट्वेल्थ में साठ परसेंट मार्क्स हैं तो हमने यस कर दिया। उसके बाद हमने अपने मार्क्स को एंटर कर दिया है। फिर आपको नीचे की तरफ सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने नया पेज ओपन होएगा। यहाँ पर आपको अपने प्लेस का नाम एंटर कर देना है। फिर उसके बाद आपको अपना सेंटर सिलेक्ट कर लेना है। फिर आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। यहाँ पर आप अपनी फ़ीस देख सकते हैं। फिर आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके पे नाउ पर क्लिक कर देना है। पे नाउ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने डिक्लेरेशन आएगा, आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। उसके बाद आपको एग्री एंड पे पर क्लिक कर देना है। एग्री एंड पे नाउ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने पेमेंट गेटवे आएगा। आपको किस तरीके से पेमेंट करना है, जैसे आप क्रेडिट कार्ड से करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करके अपना क्रेडिट कार्ड की डिटेल एंटर कर देंगे। अगर आप डेबिट कार्ड से करना चाहते हैं तो आप डेबिट कार्ड पर क्लिक करके अपनी डिटेल को एंटर कर देंगे। अगर आप नेट बैंकिंग से पेमेंट करना चाहते हैं तो आप नेट बैंकिंग पर क्लिक करके अपनी पेमेंट को कंप्लीट कर देंगे। अगर आप पेटीएम से करना चाहते हैं तो आप पेटीएम पर क्लिक करके अपनी पेमेंट को कंप्लीट कर देंगे। और नीचे की तरफ अगर आप किसी भी वॉलेट से पेमेंट कंप्लीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर अपनी पेमेंट को कंप्लीट कर लेंगे।
तो आप अपनी पेमेंट कंप्लीट करने के बाद अपने फॉर्म को प्रिंट करके रख लेंगे। तो मैं आशा करता हूँ आपको सभी जानकारी समझ में आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों, bye bye and take care.